स्वागत है दोस्तों हमारे यूटूब चैनल रुदावली ट्रैंसेक्शन क्लब में वीडियो को लाइक चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन में आल को प्रेस कर दीजिए आज हम लेकर आएं हैं अपने सब्सक्राइबर्स की डिमांड पर रुदावली रेलवे स्टेशन से रौजा गाउं रेलवे स्टेशन तक डबलिंग की अपडेट लेकर काफी समय से हमारे सब्सक्राइबर्स की मांग थी कि रुदावली रेलवे स्टेशन से लेकर रौजा गाउ रेलवे स्टेशन तक डबलिंग की ताजा अपडेट दी जाए उन्हीं की डिमांड पर आज हम लेकर आएं है रुदावली रेलवे स्टेशन से लेकर रौजागाउ रेलवे स्टेशन तक डबलिंग की अपडेट आज की हमारी ट्रेन है 1.3307 गंगा सतलज एक्स्प्रेस सामने आप देख सकते हैं 1.3307 गंगा सतलज एक्स्प्रेस रुदावली रेलवे स्टेशन के प्लेटफार्म नंबर दो पर आ रही है आज का हमारा कोच है AC2 टायर में A4 और आज हम इसी ट्रेन के माध्यम से आपको रुदावली से लेकर रौजा गाउं तक गबलिंग की अपडेट देंगे हमारी ट्रेन अप 12 बंकी की दिशा में प्लेटफार्म पर आगे बढ़ दई है अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब और से कर लें साथ ही बेल आइकन में आल को प्रेस कर लें जिससे जब भी मैं कोई वीडियो अप्लोड करूँ तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल जाए अगर आप हमें बारा बंती जक्सन से लेकल जाफराबाद जक्सन के बीच में किसी भी स्टेशन से कोई अप्डेट देना चाहते हैं तो हमारे वाट्चप नमबल 9956134154 पर भेज सकते हैं रुदाली से सोहावल रेल्वे स्टेशन तक डबलिंग का कारे कमप्लीट है और इन दोनों स्टेशनों के बीच में दोनों ट्रेक पर ट्रेने दोड़ रही हैं और एक सेक्षन छोटा सा और खोला गया है रुदाली रेल्वे स्टेशन से लेकर सबदर गंज रेल्वे स्टेशन तक लगभग 9 किलो मीटर का सेक्षन है उसको भी ओपिन कर दिया गया है ट्रेनों के संचालन के लिए अब हमारा जो अगला सेक्षन है वो रसावली से लेकर बारा बंकी तक है जो की जल्द ही खुलने की उम्मीद है इसके बाद में मान के चलिए आप की जिस सेक्षन पर आज हम यात्रा करने जा रहे हैं रुदावली से रोजागाउं ये सेक्षन इसके बाद खुलने की पूरी उम्मीद है क्योंकि यहां पर कारे 90% तक पूरे हो चुके हैं तो चलिए अब हम शुरू करते हैं अपनी यात्रा को यह देखिए रुदावली का साइन दोड़ा गया और अब हमारी ट्रेन रुदावली रेलवे स्टेशन से दिपाल चल ले चुकी है जो कि चार घंटे की दे ट्रेक से आगे बढ़ जाती है तो उनको रोपने के लिए आगे मिट्टी की पठाई करके एक ठोकर बनाई गई है यह रुदावली भेलसर मार्क का आरो भी आ गया जो कि आपने वीडियो में देखा रोड ओवर ब्रिज और अब हम चल रहे हैं रोजा राउं रेलवे स्ट लेकिन की दिशा में देखे चांब का वकत हो रहा है चाने चौने के पडने की पड़ार है और यहां पर देखिये जो अप लाइन है हमारी बढ़ बनकी की दिशा में इससा घंधा में चलनाकी और वीडिई प्रेडियों में फिर से अपडेड देंगे सामने आप देख सकते हैं यहाँ पर कैची डालने का कार पूरा कर लिया गया है केवल अब आगे से ट्रैक को जोड़ना ही है आगे स्टॉपर लगा हुआ है अभी हम आपको उसका व्यू दिखाएंगे उसके बाद वहाँ से ट्रै कारी मिल सके आपको रुदावली से रोजागाओं के बीच में अभी आपने देखा पीछे की तरफ इस्टॉपर लगा हुआ है और यहाँ से ट्रैक डबलिंग के लिए अग डाला जा चुका है जिसमें बैलास्ट भगने का काम किया जा रहा है अभी यहाँ पर आगे की तर हो गया है डबलिंग का कुछ किलो मीटर मान के चलिए आप एक से दो किलो मीटर के अंतराल में कारे बचे हुए हैं जिनको अभी पूरा किया जाएगा उसके बाद यह सेक्षन कंप्लीट हो जाएगा डबलिंग का और दुदावली से लेकर रोजागाओं तक पूरा सेक्ष रेल्वे स्टेशन तक लगबग 30 किलो मीटर का सेक्षन ओपन हो जाएगा डबलिंग का अब हमारी ट्रेन गफ्तार पकड़ चुकी है और हम रोजागाओं रेल्वे स्टेशन के तरफ बढ़ रहे हैं यहां पर देखिए आप ट्रैक में अभी बैलाश्ट को भरा जाना बा किये जाएंगे अब हम चलते हैं रोजागाओं की दिशा में और आगे आपको दिखाते हैं जो साल्दा सहायक नहर पर जो पुल बनाया गया है उसका स्ट्रक्चर आपको दिखाएंगे यह देखिए सामने की तरफ लेवल क्रॉसिंग आ गई जो की रुदावली से सब्जी देगा थाकि आपको पूरी जानकारी मिल सके और यहां से देखिए ट्रेक डालने का कार अधूरा है मान के चलिए आप कि तीन किलोमीटर तक ट्रेक को डाल लिया गया है आगे के दो किलोमीतर में ट्रेक को डाला जाना बाकी है और हम अब दीरे-दीरे नज़्दी और आगे की तरफ ये देखे यहां पर साइड में दिवाल बना ली गई है क्योंकि यह उचाई वाला छेट्र है यहां से का कटान अधियुत होता है मिट्टी की कटान को रूपने के लिए साइड में दिवाल बना ली गई है और अब देखेए सालदा सहाइग नहाद पर ये देखे सामने ब्रिज बनकर तयार है आगे की तरफ रेलवेट को कम्प्लीट करके इस पर ट्रैक को डालने का कारे पूरा कल लिया जाएगा इसके बार मान के चलिए आप कि ये सेक्षन भी पूरा खुल जाएगा डबलिंग का अभी आप ने जो लेवल क्रॉसिंग देखी ये रुडॉली से रोजागाओं के लिए जो रोड गई है उसकी लेवल क्रॉसिंग है अब हम पहुंच चुके हैं रोजागाओं रेलवेट स्टेशन के आउटर पर जहां से हम आपको दिखाएंगे कारियों की गती को सामने आप देख सकते हैं यहां पर रेल बड़ बनाने का कारे पूरा किया जा रहा है और मिट्टी की पताई का कारे चल रहा है बगल में दिवाल का निर्माण भी हो रहा है और ये रोजागाओं रेलवेट स्टेशन के निकट में जो नाला है उस पर एक फुल बनाया गया है ये देखिए सामने की तरफ और इसके बाद अभी आपको गोरकपुर से लखनों के बीज जाने वाला आरोबी मिलेगा रोड ओवर बीज ये उपर आप देखिए लखनों गोरकपुर आरोबी आ गया जवकि एनेश सब्ताइस है नेशनल हाइवे हैं और अब हम पहुंच चुके हैं रोजागाओ और रेल्वे स्टेशन के बगल में और अब ये देखिए रोजागाओ रेल्वे स्टेशन का प्लेटपार्म जो कि निर्माड़ा धीन है अभी इस पर कार चल रहे हैं आगे हम आपको दिखायेंगे रोजागाओ रेल्वे स्टेशन की बिल्दिंग सामने आपने देखा डबलिंग की अपडेट को लेका फिर मिलते हैं अगले पार्ट में एक नई अपडेट के साथ तब तक के लिए जै हिंद जै भारत